हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं PW UPSC वाला में। जी हां दोस्तों, आज हम लोग लेके आए हैं वीकली environment की जो न्यूज है उसको हम लोग कवर करने वाले हैं, जो आर्टिकल्स हैं उसको कवर करने वाले हैं। और ये हमारा चल रहा है समाधान सीरीज। हर संडे को आपको पूरे हफ्ते भर की जितनी भी environment एंड ज्योग्राफी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है वो मैं आपको यूट्यूब के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट देता हूं। तो I hope आपको ये सीरीज अच्छी लग रही होगी। यहां पर आज हम लोग तीन मुख्य आर्टिकल के बारे में बात करने वाले हैं। There are three main articles जिनके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसमें हम लोग विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। और पहला आर्टिकल जो है आपका वो आपके सामने है, जो कि है सॉइल मैनेजमेंट पे। ठीक है, यहां पर मृदा प्रबंधन जिसको बोलते हैं या सॉइल मैनेजमेंट बोलते हैं, ये आपका न्यूज में बना रहा है। क्यों बना रहा है? क्योंकि 5 दिसंबर को हम लोग हर साल, ठीक है, 5 दिसंबर को हर साल हम लोग क्या कर रहे हैं, वर्ल्ड सॉइल डे मना रहे हैं। ठीक है, विश्व मृदा दिवस जिसको बोलते हैं, वर्ल्ड सॉइल डे, वो मना रहे हैं। दूसरी चीज आप याद रखिएगा, जो वर्ल्ड सॉइल डे है, इस बार इसकी थीम क्या रखी गई है? इस बार इसकी थीम थी सॉइल्स वेयर फूड बिगिंस। ठीक है, तो इसकी थीम हम लोग ने क्या रखी है? थीम हम लोग ने रखी है सॉइल्स वेयर फूड बिगिंस। मतलब कि आप जानते हैं अगर हम लोग एग्रीकल्चर के बारे में, फूड प्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे तो सॉइल का कितना इंपॉर्टेंस है। अगर अच्छी सॉइल होगी आपका तो अच्छी बात है, आपका वहां पर जो प्रोडक्टिविटी है फूड की वो ज्यादा होगी, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी आपकी ज्यादा होगी। इसलिए अवेयरनेस फैलाना जरूरी है। ठीक है, अवेयरनेस को रेज करना जरूरी है ताकि लोग जो हैं वो हेल्दी सॉइल को मेंटेन कर पाए। ठीक है, अगर हेल्दी सॉइल मेंटेन करने के बेनिफिट्स नहीं समझेंगे वो लोग तो दिक्कत होगी। इसलिए हम लोग को जितने भी हमारे फार्मर्स हैं, जितने भी जो यूज कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज हो गए, राइट, उनको बताना पड़ेगा कि जो सॉइल का इंपॉर्टेंस है वो कितना ज्यादा है, and to maintain healthy soil it is very important. ठीक है, तभी जाके जो आपका फूड प्रोडक्शन है वो इंक्रीज होगा, फूड की क्वालिटी इंक्रीज होगी, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, इकोनॉमी स्ट्रांग होगी, राइट। इसके साथ ही साथ यहां पर आपको एक चीज बताना है कि इकोसिस्टम्स जो होते हैं, ठीक है, वो बहुत ज्यादा इकोसिस्टम्स को भी हमें क्या करना है, इकोसिस्टम्स को भी मेंटेन करना है। And how we can maintain them? We can maintain them by addressing challenges faced in soil management. तो जो हमारा मृदा प्रबंधन है उसमें जो हम लोग को चुनौतियां मिल रही हैं, जो चैलेंजेस मिल रहे हैं, उनको भी तो एड्रेस करना है। जब उनको एड्रेस करेंगे तो जो हमारा पारिस्थितिकी तंत्र है, जो हमारा इकोसिस्टम है, वो हमारा मेंटेन रहेगा। इकोसिस्टम को मेंटेन करना हमें बहुत जरूरी है और हमारे सॉइल को मेंटेन करना बहुत जरूरी है। अब आइए समझते हैं कि जो सॉइल खराब हो जाती है उसको बोलते क्या है, और एक कॉन्सेप्ट है सॉइल डिग्रेडेशन का, उसको समझते हैं। तो यहां पर आपको एक चीज समझनी होगी कि सॉइल डिग्रेडेशन होता क्या है। तो मैं आपके लिए यहां पर एक रीड आउट कर दे रहा हूं। It is the decline in soil quality. सबसे पहली चीज तो सॉइल डिग्रेडेशन क्या है, it is a decline in the soil quality. तो जो हमारे मृदा है, जो हमारा सॉइल है, उसकी जो क्वालिटी है उसमें अगर फर्क आ गया, उसमें फर्क आ गया तो हम क्या बोल देंगे, हम बोल देंगे सॉइल डिग्रेडेशन। क्या बोलेंगे? सॉइल डिग्रेडेशन बोलेंगे। ठीक है, अब ये सॉइल डिग्रेडेशन होता कैसे है? कई तरीके से हो सकता है, इनमें बहुत सारे तरीके हैं। एक आप कह सकते हैं इंप्रॉपर यूज। ठीक है, इंप्रॉपर यूज जो हम कर रहे हैं सॉइल का उससे हमारा सॉइल की जो क्वालिटी है वो कम खराब हो रही है। कैसे क्वालिटी खराब हो रही है? हम इसको एग्रीकल्चरली सही से यूज नहीं कर रहे हैं, पैस्टोरल कम्युनिटीज के लिए सही से इसको यूज नहीं कर रहे हैं, या आप कह सकते हैं वो लोग सही से यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसके साथ ही साथ हमारे इंडस्ट्रीज हैं, है ना, और अर्बन सेटलमेंट्स हो रहे हैं, उसकी वजह से भी हमारे सॉइल की क्वालिटी डिक्रीज हो रही है। अब यहां पर एक चीज समझिएगा कि यहां पर जब हम बात करते हैं सॉइल डिग्रेडेशन की, तो सॉइल डिग्रेडेशन जो है वो फिजिकल रूप में, फिजिकल फॉर्म में, केमिकल फॉर्म में और आपका बायोलॉजिकल फॉर्म में डिटेरिएट हो सकता है, मतलब खराब हो सकती है आपकी सॉइल, ठीक है। कैसे सॉइल खराब हो सकती है? एक चीज तो क्या है हमारा सॉइल इरोजन की वजह से। अब आप जानते हैं सॉइल इरोजन होता कैसे है, ठीक है। ये रेन वाटर से हो सकता है सॉइल इरोजन, रिवर इरोजन हो सकता है, नदियों के द्वारा हो सकता है, राइट। तो यहां पर सॉइल इरोजन हो गया। केमिकल अगर हम लोग बात करें तो हो सकता है आपकी जो सैलिनिटी है वो बढ़ जाए या वो ज्यादा अल्कलाइन हो जाए, उससे भी आपका जो फ्रूट प्रोडक्शन है वो कम होगा। अब बोलेंगे सैलिनिटी कैसे बढ़ सकती है? देखिए सैलिनिटी हो गया या आपका अगर कोई सॉइल है वो ज्यादा अल्कलाइन हो रहा है, ये सब डिपेंड करता है इरिगेशन पे भी, है ना। इरिगेशन ज्यादा या कम होने से इसकी जो आप कह सकते हैं अमाउंट है सैलिनिटी का, है ना, या आपका अगर कोई सॉइल अल्कलाइन ज्यादा हो रहा है तो उसका जो अमाउंट है वो सब डिपेंड किस पे करता है, वो डिपेंड करता है आपके इरिगेशन पे भी, ठीक है। इसके साथ ही साथ पॉल्यूटेड भी हो सकते हैं चीजें, पॉल्यूशन भी सॉइल में आ सकता है, क्योंकि आप जान रहे हैं ड्रेनेज सिस्टम को समझ रहे हैं, इंडस्ट्रीज को समझ रहे हैं, वहां से भी चीजें आपकी बेकार हो सकती हैं। दूसरी चीज यहां पर अगर हम लोग बात करें बायोलॉजिकल वे में कैसे सॉइल खराब हो रहा है, तो आप जानते हैं जो ट्रीज होते हैं, ट्रीज के रूट्स होते हैं, वो सॉइल को होल्ड करके रखते हैं, उनका इरोजन नहीं होने देते हैं। लेकिन अगर आप पेड़ को ही काट देंगे, अगर आप वेजिटेशन जो है उसको ही हटा देंगे, तो ऑब्वियस सी बात है, एकदम सिंपल सी बात है यार, कहोगे कि सर यहां पर तो बायोलॉजिकली ये डिटरिएट हो रहा है, एकदम सही है। तो इस तरीके से क्या है हमारे सॉइल डिग्रेडेशन होता है, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करें कि मेन ड्राइवर्स क्या हैं, है ना, मेन मुख्य क्या है, तो एक बहुत बड़ा यहां पर हमने आपको क्या बताया कि डिफॉरेस्टेशन जो हो रहा है माइनिंग की वजह से, ठीक है। अब आपको माइनिंग करनी है, इंडस्ट्रीज सेट करनी है, उसकी वजह से क्या कर रहे हो आप, जंगल के जंगल उड़ा दे रहे हो यार, है ना, ये चीज तो थोड़ा सही नहीं है। दूसरी चीज यहां पर प्लांटेशन बूम, अब आप क्या कर रहे हैं, आपको कॉफी प्लांटेशन करनी है, आपको क्या करना है, कॉफी प्लांटेशन करना है। अब आप कॉफी प्लांटेशन के लिए क्या कर रहे हैं, जंगल का खाली कर दे रहे हैं, जैसे ब्रिटिशर्स ने खाली कर दिए, जंगल के जंगल साफ कर दिए, राइट। आपको रबड़ के पेड़ उगाने हैं, आपने क्या करा, पूरे ट्रीज को काट दिया रबड़ के लिए, राइट, जो वहां पर जंगल था उसको काट दिया। तो इससे होता क्या है, इससे होता यह है कि डिफॉरेस्टेशन मतलब कि आपके जंगल हट जाते हैं तो जो सॉइल है वो लूज हो जाती है, क्योंकि सॉइल जो है इसको अगर आप समझेंगे तो इस तरीके से अगर कोई ट्री होता है, राइट, कोई ट्री है तो इसके जो रूट्स होते हैं, इसके जो रूट्स होते हैं जो कि आपको क्या कर रहे हैं, सॉइल को होल्ड कर रहे हैं, वो क्या करते हैं बेसिकली सॉइल को होल्ड कर पा रहे हैं, राइट। और सॉइल को अगर होल्ड कर पा रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये इरोजन को रोकेंगे। लेकिन डिफॉरेस्टेशन अगर हो रहा है माइनिंग के लिए, प्लांटेशन के लिए, इसके साथ साथ शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है। आप जानते हैं लोग जो हैं अभी भी ट्राइबल लोग जो ट्राइबल पीपल हैं वो क्या करते हैं, वो पेड़ों को काट देते हैं, जला देते हैं, फिर वहां पर क्या करते हैं, वहां पर खेती करते हैं। खेती करने के बाद जब खेती हो जाती है, उसकी फर्टिलिटी पूरी सॉइल की खत्म हो जाती है, उसके बाद वो उसको छोड़ के दूसरी जगह पे चले आते हैं। तो यहां पर भी तो सॉइल डिग्रेडेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है सॉइल डिग्रेडेशन, ठीक है। और आप जानते हैं डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, भाई आपको रोड पास करनी है या कहीं पर आपको हाईवे निकालना है, मेट्रो की लाइन निकालनी है, उसमें भी क्या हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। तो डिफॉरेस्टेशन एक बड़ी चीज है। इसके अलावा भी कुछ परेशानियां हैं जो मृदा में आपका कह सकते हो, मृदा की जो क्वालिटी है, गुणवत्ता है, उसकी गिरावट लाती है, जो सॉइल की क्वालिटी है उसमें इफेक्ट करती है। जैसे कि ओवर ग्रेजिंग। ओवर ग्रेजिंग से भी क्या होता है, जो स्ट्रक्चर होता है सॉइल का, जो संरचना होती है मृदा की, वो स्ट्रक्चर क्या होता है, ढीली हो जाती है, लूज हो जाती है, ठीक है। और सॉइल जो है जब वो ढीला हो जाएगा, मतलब जो चारा आपके चर रहे हैं उसमें क्या हुआ, उन्होंने ज्यादा जो ग्रास वास है उनको ज्यादा खा दिया, ठीक है, और उससे हुआ क्या कि बैरन सॉइल आपका ऊपरी सतह में आ गया। नॉर्मली क्या है, सपोज इस प्रकार से आपका अगर ग्रासेस हैं, अगर आपकी इस तरीके से ग्रासेस है तो ग्रासेस क्या करती हैं, जो इसके नीचे सॉइल है इसको होल्ड करके रखती हैं। लेकिन अगर ओवर ग्रेजिंग हुई, मतलब ये जो ग्रासेस हैं या जो भी वेजिटल कवर है वो अगर हट गया तो सॉइल पे डायरेक्ट क्या पड़ेगा, रेन वाटर पड़ेगा। और जब डायरेक्ट रेन वाटर पड़ेगा, अगर ये वेजिटेबल कवर हट गए और आपका सॉइल इस तरीके से है और इसमें अगर डायरेक्ट रेन वाटर पड़ रहा है तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है वहां पर वॉश अवे हो जाएगा सॉइल हमारा, वहां पर बह के चला जाएगा, हट जाएगा। और हट जाएगा तो जो मिनरल्स हैं सॉइल के वो भी तो बह जाएंगे, और मिनरल्स अगर बह जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है उस लैंड पे जहां से वो मिनरल्स चला गया है वहां पर आप कह सकते हैं ना सॉइल डिग्रेड हो गया है, सॉइल की क्वालिटी कम हो गई, बिल्कुल कह सकते हैं आप। इसके साथ साथ एक चीज और समझिएगा, ठीक है, the soil is pulverised, नहीं ना, मतलब reduced to fine materials by the hoofs of animals and thus proves detrimental to soft soil when heavy shower fall on it, ठीक है। दूसरी चीज क्या होती है कि ये जो सॉइल है आपके, ठीक है, सॉइल जो आपके हैं, ये लोग क्या करते हैं, जो एनिमल्स हैं, एनिमल्स इन सॉइल्स को बहुत बारीक कर देते हैं, जो थोड़े मोटे कोर्स ग्रेन होते हैं उनको बारीक कर देते हैं, और वो बारीक जब हो जाते हैं तो फ्लो उनका, उसमें जो फ्रिक्शन होता है वो कम हो जाता है, और वो पानी जब बारिश होती है तो टॉप सॉइल में ये रहते हैं, ये बह के निकल जाते हैं, जिससे टॉप सॉइल जो है वो हमारा क्या हो जाता है, वो हमारा खराब हो जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ एक चीज और समझिएगा, अनसाइंटिफिक फार्मिंग, ये बहुत बड़ा एक कारण है भारत में अगर बात करें तो जो हमारे अनसाइंटिफिक फार्मिंग मेथड्स हैं, कैसे भी कुछ भी करके क्या करिए आप फार्मिंग करना स्टार्ट कर दिए, कहीं पे भी कुछ उगा दीजिए, वो भी डिग्रेडेशन करता है। दूसरी चीज आपका क्या होता है, रॉन्ग प्लॉइंग, ठीक है, तो जो आप जोत रहे हैं वो गलत तरीके से अगर आप कर रहे हैं तो भी दिक्कत होती है, ठीक है। दूसरी चीज क्रॉप रोटेशन, ये क्रॉप रोटेशन का कॉन्सेप्ट नहीं मालूम है लोगों को कि एक फसल के बाद दूसरी फसल अगर लगाएंगे तो क्या होगा, उसमें आपके बैक्टीरिया सॉइल में ज्यादा आ जाएंगे, ऐसी नॉलेज कई लोगों को नहीं होती कि आपने चावल लगाया, चावल के बाद आपने दाल लगा दिया तो दाल के जो रूट नोड्यूल्स होते हैं वहां पर आपको राइजोबियम बैक्टीरिया मिल जाएगा, ठीक है। उससे क्या होता है, फर्टिलिटी बढ़ती है। तो लोगों को क्रॉप रोटेशन के बारे में आइडिया नहीं है कि क्रॉप रोटेशन भी करना है। चावल बो रहे हैं तो चावल ही बोते चले जा रहे हैं और उससे हो क्या रहा है, सॉइल की फर्टिलिटी खत्म होती जा रही है, जो मिनरल्स उसमें हैं वो मिनरल्स समाप्त होते चले जा रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज बर्निंग ऑफ क्रॉप रेसिड्यूज, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। आप क्या करते हैं, क्रॉप रेसिड्यूज जो है जला देते हैं, ठीक है। जलाइए मत, छोड़ दीजिए उसको, छोटे छोटे काट के छोड़ दीजिए। मल्चिंग का काम करेंगे वो। मल्चिंग आप जानते हैं क्या होता है, मल्चिंग मतलब कि जो आपका सॉइल कवर है उसमें जो वेजिटेशन आप कह सकते हैं, फसल हो गई आपकी, क्रॉप्स हो गए, है ना, या आपके घास हो गई, वो आपने सॉइल के ऊपर रख दी, पतली सी शीट एक लगा दी। उससे होगा क्या कि सॉइल का जो इवापोरेशन है, जो डायरेक्ट सनलाइट पड़ने की वजह से इवापोरेशन होता है, वो नहीं होगा। उससे वाटर कंटेंट मेंटेन रहेगा, ह्यूमस आपका ज्यादा अच्छा मेंटेन रहेगा, जिससे आपका कह सकते हो आप कि फर्टिलिटी इंक्रीज होगी। तो मल्चिंग का प्रोसेस यहां पर हो सकता है, वो भी नहीं है, ठीक है। बैरन लैंड्स के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है, बैरन लैंड्स के बारे में बात करें, soil degradation affects around 29% of India's total land area. ये बहुत बड़ी बात है आपकी कि लगभग हमारे भारत की भूमि का 29% जो है वो 29% बैरन आपका सॉइल डिग्रेडेशन की वजह से प्रभावित होता है। दूसरी चीज, this in turn threatens agriculture productivity. Obviously बात है, जो हमारा कृषि का उत्पादकता है उसको प्रभावित करेगी, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी ये प्रभावित करेगी। इसके साथ ही साथ ये जो इन सीटू बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन है उसको भी प्रभावित करेगी। इन सीटू एक्स सीटू आप जानते हैं, ठीक है। तो ये जो जैसे एक्स सीटू आपका जू हो गया, इन सीटू जैसे national park, wild life sanctuaries, और वहां पर जो फ्लोरा एंड फौना है उसको भी इफेक्ट करेगा। ऑब्वियसली बात है, वहां पे अगर सॉइल आपका डिग्रेड होता है, सॉइल की क्वालिटी कम होती है, तो वहां पर आपके जो प्रोडक्टिविटी है, जो आपके वहां पर वेजिटेशन की प्रोडक्टिविटी है वो कम होगी। वेजिटेशन की प्रोडक्टिविटी कम होगी तो उस वेजिटेशन पे जो रहने वाले आपके ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी कम हो जाएंगे। आप सोचिए एक पेड़ में कितने सारे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, है ना, बहुत सारे रहते हैं, पक्षी रहता है, एंट रहता है, वुडपेकर है, बहुत दुनिया भर के हैं। उसका फल गिर जाता है तो उसको खाने कोई लोग आ जाते हैं, राइट, तो वो सब समाप्त हो जाएगा, राइट। इसके साथ ही साथ वाटर क्वालिटी, बहुत बड़ी बात है, वाटर क्वालिटी, सॉइल जो है आपका, आप एक चीज समझिएगा, सॉइल जो है वो परक्यूलेट करता है वाटर को और छानता है, तो फिल्टर की तरह काम करता है। सॉइल जो है फिल्टर की तरह काम करता है, तो उससे होगा क्या कि फिल्टर आपका सॉइल है नहीं तो ये बिना फिल्टर हुए पानी आपका अंडरग्राउंड वाटर लेवल पे आएगा, पॉल्यूशन के साथ आएगा, साथ पॉल्यूशन के साथ जब आएगा उसी को हम क्या करेंगे, उसी को हम ऊपर की तरफ ट्यूबवेल से, समरसेबल से क्या करेंगे, खींच लेंगे और हम इफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है।
उसके साथ साथ एक चीज याद रखिएगा, बहुत बड़ी बात ये होती है कि जो लैंड डिपेंडेंट कम्युनिटीज होती हैं, जो भूमि पर ही रहती हैं, उनका जीवन यापन, उनका ऑक्यूपेशन है ना, उनकी लाइफ उसी पे डिपेंड रहती है, तो वहां पर भी तो समस्या आएगी, क्योंकि अगर आपकी प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही है एग्रीकल्चर, तो इकोनॉमिकली आप क्या हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे, और इकोनॉमिकली अगर आप वीक हो जाएंगे तो समाज में आप बेहतर नहीं कर पाएंगे, आप समाज के उन लाभ को नहीं ले पाएंगे जिसके आप हकदार हैं, ठीक है। तो जो सोशल इकोनॉमिक आपकी कंडीशन है वो भी क्या होगी, वो भी गिरेगी, ठीक है। इसके साथ ही साथ एक चीज और याद रखिएगा कि यहां पर सॉइल डिग्रेडेशन में न्यूट्रिएंट जो लॉस है उसके बारे में भी आप समझ लीजिए कि nearly 3.7 million hectares suffer from a nutrient loss in soil, ठीक है। तो याद रखिएगा जो डिप्लीशन हो रहा है ऑर्गेनिक मैटर का, जो खत्म हो रहे हैं, क्षरण हो रहा है, जो आपका क्या है, जैविक पदार्थ हैं, ऑर्गेनिक मैटर्स है, उसकी वजह से भी क्या हो रहा है, आपका न्यूट्रिएंट लॉस हो रहा है। तो ये भी एक बड़ी समस्या है और 3.7 मिलियन हेक्टेयर एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं क्षेत्र है जो कि न्यूट्रिएंट लॉस की वजह से सफर कर रहा है, ठीक है। दूसरी चीज, इंपैक्ट क्या है इसका, इसका आप इंपैक्ट को अगर समझना चाहें तो आप देखिए यहां पर सबसे पहला इंपैक्ट आप देख सकते हैं food security. Excessive use of fertilizers and pesticides and irrigation with contaminated waste waters threatened food security. Obvious सी बात है कि यहां पर अगर हम खाद्य सुरक्षा के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं कि जो ज्यादा इरिगेशन हो रहा है, जिसमें आपका पॉल्यूटेड पानी आ रहा है, कंटामिनेटेड पानी आ रहा है, प्लस पेस्टिसाइड इतने यूज हो रहे हैं, हर्बिसाइड इतने यूज हो रहे हैं, उसकी वजह से, फर्टिलाइजर्स की वजह से जो फूड की क्वालिटी है वो क्या हो रही है, डिग्रेड हो रही है, फूड सिक्योरिटी एक आपका खतरा बनती चली जा रही है। दूसरी चीज आप यहां पर देख सकते हैं climate change, it is exacerbating climate change events, ठीक है। ये याद रखिएगा क्या करता है कि क्लाइमेट चेंज को भी प्रभावित करता है, इवेपोरेशन को प्रभावित करता है, ठीक है, जो हमारा इवेपोरेशन हो रहा है उसको भी प्रभावित करता है। ये कैसे प्रभावित करता है, ऑब्वियस सी बात है, अगर सॉइल के लेवल थिक रहेगा, सॉइल हमारी ज्यादा रहेगी, तो ऑब्वियस सी बात है वो मॉइस्चर को ज्यादा रिटेन करेगी, मॉइस्चर को ज्यादा रिटेन करेगी तो इवेपोरेशन जो है आपका क्या होगा, इवेपोरेशन आपका कम होगा, नीचे ही आपका पानी रह जाएगा, नीचे परक्यूलेट करके पानी चला जाएगा। अदरवाइज क्या होगा, यहां पर बहुत सारे क्लाइमेटिक एक्टिविटीज होते हैं, बहुत बड़ा टॉपिक है, आपको मैं डिटेल में क्लाइमेट चेंज में ये बताऊंगा। यहां पर एक चीज आप याद रखिएगा कि जैसे मैंने एक आपको एग्जाम्पल के तौर पे और बता दूं क्लाइमेट चेंज के बारे में यहां पर कि जो डिग्रेडेड लैंड है हमारा, ठीक है, उसकी कैपेसिटी कम हो जाती है। किसकी कम हो जाती है, क्या करने की, वो एक और फैक्टर आपका इवेपोरेशन के अलावा कि जो हमारा डिग्रेडेड लैंड होता है, जो सॉइल हमारी बेकार होती है, वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है हमारा, जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है, उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाती। आपको मालूम है सॉइल कितना ज्यादा, सॉइल के बारे में अगर कहीं नहीं मालूम है आपको तो लिख लीजिएगा, सॉइल जो है एक बहुत ही ज्यादा अच्छा आप कह सकते हैं या बहुत हाई पोटेंशियल वाला कार्बन सिंक होता है, ठीक है। सॉइल के बारे में याद रखिएगा कि सॉइल जो है आपका बहुत अच्छा एक कार्बन सिंक होता है, मतलब कि ये कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से क्या करता है, एब्जॉर्ब करके अपने पास होल्ड कर लेता है। आप इमेजिन करिए जो ग्रीन हाउस गैस हैं उनको ये सॉइल होल्ड कर रहा है, लेकिन अगर इसमें डिग्रेडेशन आया तो क्या होगा, इसकी जो एब्जॉर्प्शन पावर है वो भी क्या हो जाएगी, वो भी खत्म हो जाएगी। मतलब कि ये कार्बन सिंक की तरह काम करना बंद कर देगा, जिसका नतीजा क्या है, जिसका नतीजा ये है कि ग्लोबल वार्मिंग जो है बेटा आपकी, कि क्या मैंने बताया आपको, जो ग्लोबल वार्मिंग है, वैश्विक तापन जो है वो बढ़ जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग इंक्रीज हो जाएगी, मतलब कि जो आपका एवरेज टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा, और उससे आप जानते हैं कितनी समस्या होने वाली है। ठीक है, यहां पर अगर हम लोग बात करें कि इसको कंजर्व कैसे करें, है ना, हम इसका प्रोटेक्शन कैसे करें, कंजर्वेशन कैसे करें, तो इंडिया की क्या कंजर्वेशन स्ट्रेटेजी है, उसमें इंडिया ने कौन कौन से काम करे हैं, इसको भी समझते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना है जो कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है। To prevent soil erosion, regeneration of natural vegetation, rain water harvesting and recharging of the ground water table. ठीक है, ये आप समझ सकते हैं कि क्यों हम लोगों ने चालू करी, ये इसलिए चालू करी है भैया, सिंपल सी बात है ना। आप मुझे बताइए कि अगर हमारा सॉइल इरोजन हम रोक पाए, अगर हम वहां पर जो हमारा नेचुरल वेजिटेशन है उसको फिर से पैदा कर पाए या रोक पाए, है ना, और जो हमारा रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग से क्या होगा, ग्राउंड वाटर का जो लेवल है वो बढ़ जाएगा। अगर हम ये सब कर पा रहे हैं तो हमारे ऑब्वियस सी बात है कि मृदा की जो उर्वरता है वो बढ़ेगी, फर्टिलिटी बढ़ेगी, उसकी जो क्वालिटी है वो बढ़ेगी। तो सिंपल सी बात है ना। तो ये फोकस करता है योजना इसी में, ठीक है। उसके बाद एक और स्कीम है आपकी सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम, बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, किसानों के लिए बड़ी ही हेल्पफुल हो सकती है। The soil health card scheme is used to assess the current status of soil health, ठीक है। तो जो हमारे मृदा का स्वास्थ्य है, मतलब कि मृदा हमारी खराब है या बेकार है, इसको समझने के लिए हमारा सॉइल हेल्थ कार्ड जो है वो इशू होता है, ठीक है। And to determine changes in soil health, तो ये बताता है बेसिकली कि तुम्हारी भाई जो सॉइल है वो खराब है या अभी ठीक है, लेकिन कुछ आने वाले सालों में खराब हो जाएगी अगर तुमने ये चीज हमारी जो बताई हुई चीजें वो नहीं करी, ठीक है। तो सॉइल हेल्थ कार्ड जो है वो मृदा के बारे में बताता है बेसिकली फार्मर्स को। The soil health card displays soil health indicators which guide farmers in making necessary soil amendments, ठीक है। तो ये क्या कर देता है, ये बेसिकली आपको कुछ पैरामीटर्स हैं, कुछ चीजें हैं जिनको आप चेक करेंगे, अगर उनमें कुछ कमी आ रही है या ज्यादा हो रहा है तो वो बता देगा, इंडिकेट कर देगा कि भैया तुम्हारे सॉइल में ये ये प्रॉब्लम है, और अगर आप जो फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं उससे प्रॉब्लम और क्रिएट होने वाली है तो फर्टिलाइजर को इसको कम कर दो, ठीक है, और चीजों को दूसरी चीजों को इसमें इंप्लीमेंट करो। तो इस प्रकार से ये जो सॉइल हेल्थ कार्ड है ये भी ये बताता है, जिसकी वजह से किसान जो है, जो फार्मर्स है, वो नेसेसरी चेंजेस लेते रहते हैं, ठीक है।
उसके बाद आप देखेंगे तो United Nations Convention to Combat Desertification, जिसको हम बोलते हैं UNCCD। तो UNCCD के बारे में अगर बात करें तो ये बेसिकली इसी पे काम कर रहा है कि जो लैंड डिग्रेड हो रहा है, सॉइल डिग्रेड हो रही है, डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, मतलब वहां पर आप पेड़ पौधे नहीं उग रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारे सॉइल की जो हेल्थ है वो इतनी खराब हो रही है कि वहां पर फर्टिलिटी ही नहीं है। तो इस पे ये काम कर रहा है UNCCD, है ना, एक UN organisation है। इंडिया के अगर हम लोग बारे में बात करें तो इंडिया ने इसी को मद्देनजर रखते हुए, लैंड डिग्रेडेशन को मद्देनजर रखते हुए 1994 में इसमें क्या करा था, 1994 में इसमें साइन कर दिया था और इसको सत्यापित कर दिया था, रेटिफाई कर दिया था। कब रेटिफाई कर दिया था? 1996 में, ठीक है। India is working to restore 26 million hectares of degraded land by 2030 and to achieve its national commitment to land degradation neutrality, ठीक है। इसमें एक चीज याद रखिएगा, क्या याद रखिएगा कि जो भारत है उसने बोला है कि हम लोग लगभग जो 26 मिलियन हेक्टेयर हमारा खराब हो चुका है भूमि, ठीक है, उसको 2030 तक हम क्या कर देंगे, सही कर देंगे, रिस्टोर कर देंगे, ठीक है। और दूसरी चीज उन्होंने बोली है कि हमारा नेशनल कमिटमेंट है सस्टेनेबल गोल के लिए। सस्टेनेबल गोल क्या है आपका? लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी, LDN जिसको बोलते हैं, ये आपका एक सस्टेनेबल गोल है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है आपका, उसका एक ये गोल है, तो उसको भी हम लोग यहां पर क्या करेंगे, अचीव करेंगे, ठीक है। अब इसके साथ ही साथ जो हमारा यहां पर पार्टनरशिप के बारे में बात करें भारत की, तो भारत की पार्टनरशिप किसके साथ है? The Food and Agriculture Organisation के साथ, ठीक है। इसके साथ कोलैबोरेशन है। यहां पर समझिए, the Food and Agriculture Organisation is collaborating with the National Rainfed Areas Authority and the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, ठीक है। इनके साथ जो है, इन दो ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक अथॉरिटी है हमारी, कौन सी? नेशनल रेनफेड एरिया अथॉरिटी, और दूसरा हमारा है Ministry of Agriculture and Farmers Welfare. इनके साथ कोलैब कर रही है। क्यों कोलैब कर रही है? टू डेवलप फोरकास्टिंग टूल्स, ठीक है। ये जो है अनुमान लगाने वाले टूल्स को ये क्या करना चाह रही है, ये डेवलप करना चाह रही है। कैसे? Using data analytics. तो जो हमारे पास डेटा मिलते हैं, हम लोग डेटा एनालिटिक्स की मदद से फोरकास्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है, जिससे हमें पता चल पाए, कि क्या होने वाला है, है ना, क्या क्या चीजें भविष्य में हो सकती हैं, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, है ना, डे वाइज चीजों को हम समझ पाए। और इससे क्या होगा, जो हमारे वनरेबल फार्मर्स हैं, मतलब कि जो बहुत ही आप कह सकते हैं संकटग्रस्त हैं, जिनकी कंडीशन बहुत खराब है, उनको हेल्प मिलेगी। किस चीज में? कि जो हमारे क्रॉप हैं वो हमारे लैंड के हिसाब से हम कौन सा फसल को चूज करें, कौन सी फसल इस समय, पहले हो सकता है 10 साल पहले यहां पर चावल बहुत अच्छा होता हो, लेकिन अब चावल के लिए अच्छी नहीं है, है ना। अब ऐसी ऐसी चीजें अगर हम डालेंगे तो कपास की खेती अच्छी हो सकती है। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन जो है ये हमको मिलेगी, ठीक है। और खासकर जो रेन फेड एरियाज हैं, यहां पर भी आपको अनुमान लगा के मिलेगा कि यार परसों जो है बारिश होगी या इस साल बाढ़ आने वाली है, इस साल ओले बहुत गिरेंगे, तो आप क्या कर सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपनी फसलों को आप रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। खासकर उन फसलों पे ये बहुत ज्यादा काम करती है या उन उन लैंड पे बहुत ज्यादा काम करती है जो कि बारिश जो होती है, वर्षा जो होती है, उस पर आधारित होती है, ठीक है, जो वर्षा पे आधारित कृषि है। यहां पर याद रखिएगा FAO is partnering with the state governments, जो हमारे राज्य सरकार है उनके साथ, and the Indian Council of Agricultural Research, जिसको ICAR बोलते हैं, जिसका हेडक्वार्टर आप जानते हैं दिल्ली में है, to support farmers in sustainable transitions to agro ecological approaches and organic farming, ठीक है। तो यहां पर क्या करा जा रहा है, राज्य सरकार के साथ जो है हमारा जो food and organisation, food and agriculture organisation है, वो क्या कर रहा है, पार्टनर कर रहा है। कह रहा है यार तुम्हें मैं ऑर्गेनिक फार्मिंग सिखा के ही रहूंगा तभी काम हो पाएगा, नहीं तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में, बड़ी दिक्कत हो जाएगी फार्मर्स के लिए, राइट। उसने कहा मैं तुम्हें बता के रहूंगा कि एग्रो इकोलॉजिकल अप्रोच होना क्या चाहिए, जिससे हमारी जो है आने वाली पीढ़ियों को भी नुकसान ना हो, आने वाली पीढ़ी भी इसी जमीन पे अपनी खेती बाड़ी करे, राइट। तो ये सारी चीजें जो है FAO ने क्या कर लिया है, डिसाइड कर लिया कि हमें करना है, ठीक है। अब आगे क्या अगर बात हो तो आगे हमें क्या करना चाहिए, वे फॉरवर्ड, है ना, ये चीज समझना बहुत जरूरी है वे फॉरवर्ड के बारे में। तो वे फॉरवर्ड के बारे में याद रखिएगा कि हमको ओवर ग्रेजिंग को चेक करना है कि ज्यादा ओवर ग्रेजिंग ना हो, ठीक है। अब ओवर ग्रेजिंग के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें बताना पड़ेगा कि भाई उतना ज्यादा जो वो क्षेत्र है वहां पर आपकी गाय भैंस ये सब नहीं आनी चाहिए, ठीक है, बकरी वकरी उस क्षेत्र में ये आप कह दिए एक लाइन बना लीजिए कि इसके इस तरफ ही सारी चीजें हैं, वहां पर आप बाड़ा वाड़ा बना दिए या किसी भी कोई भी चीज ऐसी कर दी कि वहां पर वो ओवर ग्रेजिंग ना हो पाए, ठीक है। दूसरी चीज क्रॉप रोटेशन, जैसे मैंने बताया आपको क्रॉप रोटेशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्रॉप रोटेशन आप डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स लगाते हैं तो जो न्यूट्रिएंट वैल्यू है सॉइल की वो बढ़ी रहती है, ठीक है। नो टिल फार्मिंग, मतलब कि आप क्या करें, जो आप हल से जोत रहे हैं, है ना, या ट्रैक्टर से जोत रहे हैं, वो जोतना छोड़ दें और आप क्या करें, बिना खोदे आप क्या करें, डायरेक्ट टेक्नोलॉजी से नो टिल फार्मिंग, मतलब कि जुताई बगैर करे आप अपने क्या करें, फसलों को लगाते चले जाएं, जो कि अब नई टेक्नोलॉजी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और लगभग सभी डेवलपिंग कंट्रीज इसको यूज करना स्टार्ट कर रही हैं, ठीक है। तो no till farming by planting seed into the residue of the previous crops and with no tillage between harvest, ठीक है। इसका मतलब आप जुताई कर ही नहीं रहे, आपने बस पहले जो खेती करी, आपने जो भी आपको जो भी चीज मतलब आपने जब हार्वेस्ट कर लिया, कटाई कर ली, कटाई करने के बाद आपको क्या है, जो भी प्रीवियस क्रॉप है उसी जगह पे आपने फिर से क्या कर दिया, फिर से आपने नई सीडिंग कर दी। और दूसरी चीज है सैलिनिटी मैनेजमेंट, ये भी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर सैलिनिटी मैनेजमेंट नहीं होगा तो एक्सेसिव इरिगेशन की वजह से होता है, ये अत्यधिक सिंचाई की वजह से होता है। अगर ये सैलिनिटी मेंटेन नहीं हुआ तो ऑब्वियस सी बात है सॉइल हमारा जो है वो क्या हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। तो ये हमारा था, ये पहला आर्टिकल था किसका, ये पहला आर्टिकल था सॉइल मैनेजमेंट पे। अब याद रखिएगा ये आपको मेंस में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है, ठीक है। और मेंस में आपको आंसर राइटिंग के लिए जितनी भी चीजें मैंने बताई हैं, अगर इन पॉइंट्स को लिख दोगे तो बहुत अच्छा आंसर तुम्हें मिलेगा। अब आइए हम लोग देखते हैं अपनी दूसरी न्यूज को, दूसरे आर्टिकल को, जो कि है wild life protection amendment bill.
ये न्यूज में रहा है। इसका कंटेक्स्ट क्या है? कंटेक्स्ट ये है कि recently Rajya Sabha pass the wild life amendment bill which was cleared by Lok Sabha during the monsoon season. ठीक है, जो मानसून सेशन था उसमें लोकसभा ने क्या करा था, पास कर दिया था इस बिल को। अब राज्यसभा ने भी इसको विंटर सेशन में पास कर दिया है। क्या है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो कि 1972 में इंट्रोड्यूस हुआ था, इसी पे अमेंडमेंट हुआ है। इसी अमेंडमेंट के बारे में बात समझनी है पहले, लेकिन ये समझ लो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या है। तो ऑब्वियस सी बात है, नाम से ही समझ में आ रहा है, वाइल्ड लाइफ का प्रोटेक्शन करना। ठीक है, इसके लिए ये नियम बना, 1972 में आया। The act provides for the prevention of wild animals, birds and plants with a view to ensuring ecological and environmental security of the country. ठीक है, तो यहां पर बेसिकली क्या है, जो हमारे प्लांट्स हैं, बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, उनके जीवन को सुरक्षित करना है यार। ठीक है, currently the act has 6 schedules. यहां पर 6 शेड्यूल्स में क्या कर रखा गया है, 6 शेड्यूल्स में जो है हमने बांट रखे हैं प्लांट्स को, हमने बांट रखे हैं यहाँ पर अलग अलग आप कह सकते हो वर्मिन स्पीशीज को, ठीक, और हम लोग ने यहाँ पर बांट रखे हैं एनिमल्स को। तो अगर हम लोग बात करें यहाँ पर प्लांट्स के बारे में, तो एक अनुसूची में, एक आपकी शेड्यूल में केवल और केवल पादप हैं, प्लांट्स हैं। 4 आपके ऐसे हैं जिनमें आपके क्या है, प्रोटेक्टेड एनिमल्स हमने रख रखे हैं 4 शेड्यूल्स में। ठीक है, आप सुनते होंगे जैसे schedule 1 of wild life protection act 1972, उसमें कुछ आपको देखते हैं आप जानवर वानवर हैं, है ना, टाइगर वाइगर सब उसी में आ रहे हैं। वैसे ही आपका यहां पर हमने क्या कर रखा है, वर्मिन स्पीशीज भी रख रखे हैं। तो आपके जो रेंगने वाले केचुए जैसे आपकी जो स्पीशीज है उनके लिए भी हमने यहां पर चीजों को रखा है। अगर इस एक्ट के बारे में बात करें तो it empowers the state to declare protected areas under 4 categories. यहां पर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस एक्ट के तहत जो हमारा राज्य है वो किसी क्षेत्र को नेशनल पार्क घोषित कर सकता है, वो किसी क्षेत्र को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित कर सकता है, वो उसको कम्युनिटी रिजर्व भी घोषित कर सकता है, या आपको कंजर्वेशन रिजर्व भी, जैसे कि टाइगर रिजर्व है ना, पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी घोषित कर सकता है। तो 4 चीजें कर सकता है, याद रखिएगा, national park, wild life sanctuary, community reserve and conservation reserve. ये पॉइंट्स आपको याद करने हैं, याद करिए, ये मजाक के लिए नहीं, केवल सुनने के लिए नहीं, आपको ये याद करें, क्योंकि अगर आप याद नहीं करेंगे तो पेपर में आएगा तो फंस जाओगे यार, है ना। पेपर में तुम्हें 3 ही याद आ रहे हैं, चौथा तुम्हें याद ही नहीं आ रहा है, कम्युनिटी तुम भूल गए, कम्युनिटी रिजर्व, ये भी जरूरी है। ठीक, the bill amends the wild life protection act by increasing the species protected under the law. याद रखिएगा यहां पर जो अमेंडमेंट हो रहा है, ये बिल के थ्रू क्या अमेंडमेंट हो रहा है, जो हमारे वाइल्ड लाइफ है ना, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जो स्पीशीज हैं, है ना, जो प्रजातियां हैं, उनमें बहुत सारी अभी भी ऐसी प्रजातियां हैं जो कि प्रोटेक्टेड नहीं है, तो इस अमेंडमेंट बिल से उनको भी प्रोटेक्ट करा जा रहा है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। It substitutes the definition of tiger and other endangered species with wild life. एक और चीज बड़ा ही इंपॉर्टेंट याद रख लेना, स्टार मार्क करके इसको याद रख लो, वेरी इंपॉर्टेंट, 3 स्टार। ठीक है, क्या कि टाइगर एंड जो एंडेंजर्ड स्पीशीज है उनको यहां पर क्या करा जा रहा है, उनको यहां पर वाइल्ड लाइफ शब्द से रिप्लेस कर दिया जा रहा है। ठीक है, चलो, this bill includes क्या क्या, फ्लोरा, Fauna and aqua, तो यहां पर आपके जलीय जो हो गए जीव उनको भी लिखा जा रहा है, फ्लोरा पादप और फौना आपके जो और जो आपके जंतु हैं उनको भी रखा जा रहा है यहां पर। The bill also regulates wild life trade. याद रखिएगा एक चीज और कि ये जो आपका बिल है, ये जो विधेयक है, ये बेसिकली हमारे जो वन्य जीव हैं उनके व्यापार को भी नियंत्रित करता है। It regulates wild life trades as per the CITES, ठीक है, जो साइट के नियम हैं उनके अनुसार ये बिल क्या कर रहा है, वाइल्ड लाइफ के ट्रेड को भी नियमित कर रहा है, इसलिए बढ़िया है, ये तो बढ़िया बात है। These are 50 amendments, there are 50 amendments to the act proposed in the bill. तो यहां पर 50 यहां पर अमेंडमेंट्स करे जा रहे हैं, थोड़ा मोटा नहीं, यहां पर 50 अमेंडमेंट्स आपके करे जा रहे हैं इस बिल के द्वारा। The bill aims to implement CITES, ठीक है, यहां पर याद रखिएगा कि इस बिल के माध्यम से हम लोग क्या कर रहे हैं, साइट्स को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, जो कि बेसिकली देखेगा कि कोई भी आपके ऐसे स्पीशीज का ट्रेड ना हो जो कि हमारा बहुत खतरे में हो, संकटग्रस्त हो। Which regulate the trade in plant animal specimen with other governments without threatening the survival of the species. तो ये प्लांट और एनिमल दोनों में ही ट्रेड करता है साइट्स आपका, देखेगा कि कोई भी व्यापार जो है वो गलत ना हो रहा हो, और हमारा बिल इसको इंट्रोड्यूस कर रहा है बेसिकली साइट्स को। Regulating the possession of species specimens, the bill defines specimen as any animal or plant dead or alive, ठीक है। तो यहां पर जो पोजेशन होता है स्पेसिमेंस का, ठीक है, जो हमारे स्पेसिमेन थे उनको यहां पर क्या करा जा रहा है, बिल में स्पेसिमेन बहुत ही क्लियरली डिफाइन करा गया है, किसी भी पादप या किसी भी जानवर को डेड या अलाइव के रूप में, ठीक है। दूसरी चीज, it also constitutes a management authority, ठीक है, एक यहां पर मैनेजमेंट अथॉरिटी बनाने की बात करी गई है कि कॉन्स्टिट्यूट होगा, एक मैनेजमेंट अथॉरिटी होगी, which will issue, जो कि क्या करेगा, इश्यू करेगा permits for the trade of scheduled specimens in accordance with CITES, ठीक है। तो वो ट्रेड करने के लिए, ट्रेड करने, जैसे कि अभी आप जानते हैं हम लोग जो है, हम लोग नामीबिया से चीता लेके आए हैं, कहां पर, कूनो नेशनल पार्क में, तो वो साइट्स के अकॉर्डिंग हम लोग लेके आए हैं, साइट्स के जो नियम कानून है उसके अकॉर्डिंग लेके आए हैं। तो यहां पर जो मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो परमिशन देगा बेसिकली किसके, ट्रेड्स के लिए, किनकी ट्रेड्स के लिए, जो हमारे आपके शेड्यूल स्पेसिमेन है, और वो भी किसके अकॉर्डिंग में, साइट के अकॉर्डिंग में। The bill prohibits any person from modifying or removing the identification mark of the specimen made by the management authority. याद रखिएगा, मैनेजमेंट अथॉरिटी ने अगर कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क बना दिया है किसका, किसी स्पेसिमेन का, तो कोई भी बिल, कोई भी व्यक्ति जो है इसको मॉडिफाई, इसको चेंज नहीं कर सकता है, ना ही इसको हटा सकता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज है। And every person possessing live specimens of scheduled animals must obtain a registration certificate. तो तुम कोई भी रखो या जीव जंतु पौधे वौधे कुछ भी रखो, अगर अगर वो हमारा क्या है, अगर वो हमारे शेड्यूल में है तो आपके पास क्या होना चाहिए, आपको एक आपके पास होना चाहिए रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेशन, है ना, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, और तभी आप जो है प्रमाण पत्र के द्वारा क्या कर पाएंगे, रख पाएंगे, उसको संभाल पाएंगे। The centre will appoint a chief wildlife warden who possesses applications for breeding in captivity और artificially propagating any schedule specimen. तो यहां पर एक चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन भी होगा जो कि क्या करेगा, जो कि प्रोसेस करेगा एप्लीकेशन फॉर ब्रीडिंग, ठीक है। आप ब्रीडिंग के लिए अगर उसको कुछ करना है तो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन के थ्रू ही होके जाएगा वो, है ना, वो इस बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको देगा। He she is empowered to refuse or cancel the registration of an applicant in case of violation. वो देखता है कि अगर जो चीफ, हमारे चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन है, वो देखेगी या देखेगा, है ना, ही शी दोनों हो सकते हैं, वो डिसाइड करेगा कि जो एप्लीकेंट है उसका रजिस्ट्रेशन मुझे कैंसिल करना है कि नहीं करना है। अगर इन केस ऑफ वायलेशन, अगर वो वायलेशन कर रहा है कोई भी व्यक्ति, तो उसका रजिस्ट्रेशन क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। The bill seeks to empower the centre to regulate the or prohibit the import, trade, possession or proliferation of a plant or animal species not native to India, invasive alien species. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, पहले ये समझ लो कि ये होता क्या है invasive alien species. Invasive alien species मतलब होता है कि एक ऐसी स्पीशीज, एक ऐसी प्रजाति जो वास्तव में उस क्षेत्र की ना हो, वास्तव में उस क्षेत्र की ना हो, है ना, लेकिन उस क्षेत्र में जैसे ही वो इंट्रोड्यूस हो वो फैल जाए। जैसे कि यूकेलिप्टस के प्लांट्स, है ना, वो आपके क्या हुआ, वो आपके बड़ी तेजी से फैल गए, ठीक है। जैसे कि आपका क्या होगा, आपके बहुत सारे ऐसे जीव हैं जैसे कि मछलियां, मांगुर, है ना, जो कैटफिश है, वो आप कहीं इंट्रोड्यूस कर दो, वो फैलती चली जाती हैं, वो कचड़ा वचड़ा सब खा के जीवित रह लेती हैं और उनकी संख्या बढ़ जाती है, और जो मरीन आपकी प्रोडक्टिविटी होती है उसको कम कर देती है, प्लस वहां के इकोलॉजिकल जो सिस्टम है उसको भी इंबैलेंस कर देती है, राइट। तो यहां पर सेंटर के पास क्या है, सेंटर के पास है कि वो रेगुलेट कर पाए ऐसे स्पीशीज को, ठीक है, ये पावर दी गई है, या प्रोहिबिट भी कर सकता है, रेगुलेट भी कर सकता है। The bill reduces the total number of schedules to 4। याद रखिएगा यहां पर एक बात कि जो टोटल नंबर थे शेड्यूल्स के, उसको ये क्या कर रहा है, 4 में कम कर दे रहा है, रिड्यूस कर रहा है। पहला जो था, पहला आप जानते हैं 6 थे इससे पहले, ये 4 कर रहा है। शेड्यूल 1 के बारे में जब ये बात कर रहा है तो schedule 1 for species that will enjoy the highest level of protection. Obviously बात है, इससे पहले भी ऐसा ही था कि जो शेड्यूल 1 में थे हमारे जीव जंतु, है ना, पादप, वो सबसे सॉरी जीव जंतु जो थे वो सबसे ज्यादा क्या करते हैं, प्रोटेक्शन पा रहे थे।
शेड्यूल 2 में क्या होगा, वो स्पीशीज होंगे जो उनसे कम लेसर प्रोटेक्शन के लिए होंगे। शेड्यूल 3 में जो है हमने क्या कर रखा है, जीव जंतु को छोड़ के यहाँ पर पादप पे पूरी बात कर रखी है। और शेड्यूल 4 में हमने क्या कर रखा है, जो हमारे वर्मिन स्पीशीज हैं, वर्मिन स्पीशीज को रख रखा है, ठीक है, वर्मिन स्पीशीज को हमने रख रखा है, ठीक। ये वर्मिन स्पीशीज क्या होते हैं, वो जो हमारे फूड को, है ना, खराब कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, है ना, वो हमारे वर्मिन स्पीशीज हैं यहाँ पर, राइट। चलिए यहां पर एक चीज समझिए आप, यहां पर आपको समझना है कि जो मॉडिफिकेशन है वो कुछ मॉडिफिकेशन हमारे पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने दी है, ठीक है। तो इसके लिए पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है, ऑब्वियस सी बात है, राइट। उसने कुछ इसमें क्या है, मॉडिफाई करने को बोला है। क्या मॉडिफाई करने को बोला है? The parliamentary committee recommended the deletion of exemption clause which allowed the transfer of captive animals, allowing the trans, ठीक है। तो यहां पर पहली चीज तो समझ लीजिए कि इसने कुछ रिकमेंड करा है। क्या रिकमेंड करा है? रिकमेंड करा है deletion of the exemption clause, ठीक है। एग्जेम्पशन क्लॉज जो है उसको बोला गया है हटा दिया जाए, एग्जेम्प्ट जो कराता है उसको बोला गया हटा दिया गया, ठीक है। Which allowed the transfer of captive animals, जो कि जो हमारे कैप्टिव एनिमल्स हैं उनके ट्रांसफर को कर रहे हैं अलाउ, ठीक है। Allowing the transfer और transport of live elephants by a person having a certificate of ownership and argued that a careful balance between traditions and conservation was needed. तो ये एक बहुत बड़ी यहाँ पर क्या है, रिकमेंडेशन दी गई है कि एग्जेम्पशन जो आपने दे रखे हैं, लोग जो एलिफेंट्स को ले जाते हैं ट्रेडिशन के नाम पे, है ना, वो एग्जेम्पशंस जो हैं आप क्या करें, वो एग्जेम्पशंस आप खत्म कर दें, डिलीट कर दें, ये बात बोली गई है। It propose constituting a standing committee of the state board for life, ठीक है, वाइल्ड लाइफ। याद रखिएगा इन्होंने कहा है कि आप क्या करें, एक कॉन्स्टिट्यूट करें स्टैंडिंग कमेटी, किसके लिए, state board for wild life के लिए, जिसमें क्या हो, at least 1/3 of non official members and at least 3 institutional members and the director of the wild life institute of India और a nominee should be there, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं यहां पर 1/3 क्या होना चाहिए, नॉन ऑफिशियल मेंबर्स होने चाहिए, एटलीस्ट 3 आपके यहां पर क्या होना चाहिए, इंस्टीट्यूशनल मेंबर्स होनी चाहिए, ठीक है। एक आपका डायरेक्टर होना चाहिए wild life institute of India का, है ना, और आपका या इसकी जगह पे एक कोई नॉमिनी होना चाहिए, ठीक। तो ये जो है हमने बात करी। दूसरी चीज, the committee also noted that several species were missing, बहुत सारे ऐसे थे जो मिसिंग थे, है ना, इन ऑल 3 शेड्यूल्स, जो हमारे शेड्यूल्स थे उनमें मिसिंग थे, and that the bill fails to address human animal conflict. ये बहुत बड़ी बात है, इस बिल में कहीं पर भी बात नहीं हुई है कि जो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है उसके बारे में बात नहीं हुई थी। तो इसलिए इसने क्या करा कि टू रेमेडी this, इसके लिए सुझाव क्या दिया, to remedy this the committee has recommended a human Animal conflict advisory committee. उन्होंने कहा क्या रिकमेंड करा है कि एक ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट, जो मनुष्य और जो जानवर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होता है उसमें एक एडवाइजरी कमेटी बनाने की बात करी गई है, जिसमें इन्होंने बोला है कि it should be headed by the chief wild life warden, ठीक है, टू सजेस्ट, किस लिए बनाया गया है ऐसा, टू सजेस्ट मिटिगेशन स्ट्रेटजीज, कम करने की strategy such as changing cropping pattern and drawing up site specific plants. ये बात थी जो आपको समझनी थी, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अपनी लास्ट आर्टिकल में, आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है, और मेंस के पर्सपेक्टिव से दोनों आर्टिकल जो मैंने अभी पढ़ाए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में भी इससे क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं। अब यहां पर हमने बात करी किसके बारे में बात करनी है, एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल के बारे में। एक और आपका जो है अमेंडमेंट बिल आता है, आपका संशोधन बिल, आपका विधेयक आता है, ठीक है, जो कि बात कर रहा है किसके बारे में, एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में। इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, तो इसके कॉन्टेक्स्ट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो minister of new and renewable energy RK Singh introduce the energy conservation amendment bill in the Rajya Sabha, ठीक है, ये चीज आपको समझनी है। अब ये क्या है, इसके हाईलाइट्स क्या हैं इस बिल के, ये समझ लीजिए कि यहां पर सबसे पहली चीज समझिए कार्बन मार्केट के बारे में क्या बोला। The bill amends the energy conservation act 2001, ठीक है, तो किसको बिल को कर रहा है, एनर्जी कंजर्वेशन बिल जो था, जो कि 2001 में आया था, उसको अमेंड कर रहा है to empower the central government, to empower the central government to specify a carbon credit trading scheme, ठीक है। याद रखिएगा कि सेंट्रल, ये बिल इसलिए आया है ताकि जो केंद्र सरकार है उसके पास शक्ति आ पाए किस चीज की, कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग स्कीम को स्पेसिफाई करने की, उसको स्पेसिफिकली है ना कार्बन क्रेडिट जो ट्रेडिंग सिस्टम स्कीम है उस पर बात करने की। मैंडेटरी, या दूसरी बात देखिएगा इसके बारे में, बिल के बारे में, बिल में बोला गया है mandatory utilization of non fossil source of energy, ठीक है, ये एक बहुत बड़ी बात करी है, मैंडेटरी शब्द यूज करा गया है किसके बारे में, जो non fossil source of energy है, कि हमें ऐसे ईंधन का यूज करना है, हमें ऐसे ईंधन का यूज करना है, या आप कह सकते हो ऐसे ऊर्जा का यूज करना है जिसमें हमारे गैर जीवाश्म स्रोत हो, उसका ऊर्जा में आपके नॉन फॉसिल, फॉसिल ना हो उसमें, ठीक है। Designated consumers may be required to meet a proportion of their energy needs from non fossil sources, ठीक है, ये एक चीज इंपॉर्टेंट बात इसमें बोली गई। दूसरी चीज क्या कह रहा है यहां पर, देखो कह रहा है रेजिडेंशियल बिल्डिंग अंडर एम्बिट, इसके बारे में क्या बात है, ये हेडिंग के अंदर समझो बात को क्या है, residential building under ambit. The energy conservation code for building will also apply to office and residential building with a connected load of 100 kilowatt और अबव, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर किसके बारे में बात हो रही है, बिजली के बारे में बात हो रही है यहां यहां बोला गया है कि जो energy conservation code for building will also apply to office and residential building, ठीक है, दोनों में है ये, ऐसा ना सोचना कि केवल और केवल ये ऑफिस के लिए है, रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए भी है। With a connected load of 100 kilowatt और अबव, अगर वो आपका वहां पर 100 किलोवाट से ज्यादा या 100 किलोवाट अगर है तो फिर चाहे वो घर हो, चाहे वो आपका रेजिडेंशियल बिल्डिंग हो या ऑफिस बिल्डिंग हो, दोनों में ये अप्लाई होगा, ठीक है। एक्सटेंशन ऑफ स्कोप, अब इसका विस्तार क्या हुआ है देखो, energy consumption standards may be specified for vehicles and ships. ये भी एक बहुत बड़ी बात है, जो शिप है और व्हीकल है इसके लिए भी बात हुई कि वो कितना ऊर्जा का खपत कर सकते हैं, कितना ऊर्जा को, कितनी एनर्जी को यूज कर सकते हैं हमारे जो व्हीकल्स हैं और जो शिप्स हैं, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। Changes to the management structure of the BEE, ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है उसके मैनेजमेंट स्ट्रक्चर में भी चेंजेस होने चाहिए इस बिल के according. The size of the governing council, the apex body responsible for managing BEE's affair is being expanded from 20 to 26 से लेके 21 से 37 मेंबर यहां पर होने चाहिए। यहां पर आपके 20 से 26 थे, 31 से 37 मेंबर अब होने चाहिए मैनेजमेंट में। इश्यूज जो इससे रिलेटेड है, इश्यूज जो आपसे रिलेटेड है वो समझो। ज्यूरिसडिक्शनल इश्यूज क्या है इसमें, ठीक है, ये जो है ज्यूरिसडिक्शनल इश्यूज क्या है वो समझो। The ambit of carbon credit trading could be wider than the energy sector, पहली चीज तो ठीक है कि जो कार्बन क्रेडिट ट्रेडिंग है वो एनर्जी सेक्टर से आप कह सकते हैं उसका एम्बिट क्या होगा, it will be wider. Activities such as agriculture which contributes to 14% and industrial process which contributes to 8% also makes sizable contribution to greenhouse gas emission, ठीक है। तो इसमें बोला गया है कि यहां पर एग्रीकल्चर जो है और इंडस्ट्रियल प्रोसेस जो है वो भी अच्छा खासा हमारा ग्रीन हाउस गैस को क्या कर रहा है, एमिट कर रहा है, ठीक है। इसलिए कार्बन क्रेडिट जो ट्रेडिंग है आपकी उसको हमें और ज्यादा विस्तृत रूप में सोचना है। The question is whether the Ministry of Power is the appropriate ministry to regulate this scheme or the different ministry, Ministry of Environment is responsible for this. तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है आपका कि कौन सी मिनिस्ट्री जो है वो इसको एक्चुअली हैंडल करेगी। तो अभी तक तो ऐसा माना जा रहा है कि शायद मिनिस्ट्री ऑफ पावर ही करेगी, ठीक है। रेगुलेशन इश्यूज क्या है? The bill does not give clarity on how carbon credit certificates will be traded और who will regulate such tradings. तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि यार इसको रेगुलेट कौन करेगा, इसको नियमित कौन करेगा, इस पर नियंत्रण कौन रखेगा, इसको कंट्रोल कौन करेगा, ये अभी तक नहीं है। हाँ, कार्बन क्रेडिट आपके जो हैं सर्टिफिकेट्स उनमें ट्रेड होगा ये बोल दिया गया, लेकिन कैसे आपका होगा उसके बारे में बात नहीं करी गई है, ठीक है। दूसरी चीज इंटरचेंजेबिलिटी ऑफ सर्टिफिकेट्स, ठीक है। दूसरी चीज समझो यहां पर इस टॉपिक में समझिए आप कि इंटरचेंजेबिलिटी ऑफ सर्टिफिकेट्स के बारे में बात कर रहा है कि जो इंटरचेंज कर सकते हैं आप। Currently there are two credit There are currently two key trading schemes operational in the energy sector in India. तो यहां पर जो है दो स्कीम्स हैं जो कि ऑपरेशनल है बेसिकली। कौन कौन सी है? एक है आपकी रीन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट, ठीक है, एक आपकी क्या है, रीन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट, मतलब कि आपके जो आपके नवीन ऊर्जा के स्रोत हैं जैसे विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी, है ना, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, वैसी एनर्जी में सर्टिफिकेट मिलता है। वो किसके अंतर्गत मिलता है? तो याद रखिएगा इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के अंतर्गत मिलता है। और क्यों मिलता है? जब आप प्रमोट करते हैं इस प्रकार की ऊर्जा, है ना, अक्षय ऊर्जा को आप जब प्रमोट करते हो तब मिलता है। दूसरा यहां पर एक सर्टिफिकेट एनर्जी के बारे में बात करें तो एनर्जी सेविंग्स सर्टिफिकेट है, ठीक है, एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट है। दो सर्टिफिकेट आपके अभी तक है ऑपरेशनल, एक है रीन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट और दूसरा है आपका एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट, ठीक है। The bill adds a tradable carbon credit certificate for reducing carbon emission. तो ये बिल जो है वो कह रहा है एक तीसरा और सर्टिफिकेट जोड़ लो भैया इसमें, और वो सर्टिफिकेट क्या होगा? आपका कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट होगा। अगर आपने कार्बन का उत्सर्जन कम करा तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा जिसको तुम ट्रेड कर सकते हो। ये आप कार्बन क्रेडिट प्रोटोकॉल, उसमें आप ये जानते ही हैं। The bill does not specify whether these certificates will be interchangeable और नॉट. तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये नहीं बता रहा है कि ये बिल ने इसने नहीं बताया कि ये जो सर्टिफिकेट हैं ये आपस में इंटरचेंजेबल हैं, क्या आपस में इनको हम इंटरचेंज कर सकते हैं, ये नहीं बता रहा है ये बिल, है ना। अगर आप बात करेंगे यहां पर कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट के बारे में, तो कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट किनको मिलता है? तो आपका लगभग जो ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड के जैसे ग्रीन हाउस गैस जो कि 1 टन कार्बन डाइऑक्साइड के इक्विवेलेंट होते हैं, ठीक है, जो कि क्या होता है आपका क्योटो प्रोटोकॉल के हिसाब से 1 टन ऑफ CO2 और इक्विवेलेंट या इसी के बराबर, है ना, इसी के बराबर जो आपकी गैसेस होती हैं, अगर आप इनके एमिशन को क्या करते हो, इतने एमिशन को आप क्या कर देते हो, कम कर देते हो, रोक देते हो, तो आपको एक क्या मिल जाता है, आपको मिलता है क्रेडिट, जिसको आप बोलते हैं क्या, कार्बन क्रेडिट। तो कार्बन क्रेडिट जो है वो 1 टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करने के लिए आपको प्राप्त होता है। और इस कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट को आप क्या कर सकते हैं, इसको आप इजीली ट्रेड कर सकते हैं, और यही ये इंट्रोड्यूस करना चाह रहा है बिल, ठीक है। लेकिन इसमें ये नहीं बता रहा है कि ये जो कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट है क्या ये हमारा जो एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट है उसके साथ या रीन्यूएबल एनर्जी सर्टिफिकेट उसके साथ इंटरचेंज हो सकता है, इसके बारे में इसमें कोई भी बात नहीं दी हुई है, ठीक है। Issue of the designated consumers, अब यहां पर एक और इशू है इसके साथ, ठीक है, और वो इशू क्या है, डेजिग्नेटेड कंज्यूमर्स के साथ है। Meeting a minimum share of energy consumption from non-fossil source for certain designated consumers will be difficult. तो यहां पर क्या कह रहा है कि meeting a minimum share of energy consumption from non fossil sources for certain designated consumers will be difficult. तो भैया इतना आसान आपको जो है वो नहीं होगा ये चीज, ठीक है, because power supply in an area is often monopoly, ये बहुत बड़ी बात है, है ना, that is only one discom supplies electricity to all consumers in an area. तो यहां पर एक बात ये समस्या आ जाएगी कि यार हमारा जो आप कह सकते हैं कंजम्पशन हो रहा है, जो आपका डेजिग्नेटेड हमारा कंज्यूमर है, है ना, उस वो कैसे आपका जो है इसको समझेगा, क्योंकि एक एरिया में अगर हम बात करते हैं किसके बारे में, पावर सप्लाई के बारे में बात करते हैं, तो एक ही आपका डिस्कॉम होता है जो पूरी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। तो यहां पर ये इशू भी आएगा, यहां पर ये इशू भी आपका आएगा कि जो minimum share of energy consumption है, ठीक है, वो जो हमारा नॉन फॉसिल सोर्सेज से आना है वो बेसिकली सर्टेन डेजिग्नेटेड कंज्यूमर को मिलना है, वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, उसको मीट करना, उस मिनिमम शेयर को मीट करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। एडिशनल इंफॉर्मेशन आप जानते हैं, यहां पर हम अगर बात करें कार्बन क्रेडिट या कार्बन ट्रेडिंग के बारे में, तो कार्बन क्रेडिट क्या है, ये एक ट्रेडिंग स्कीम है, is aimed at reducing green house gas emissions and hence addressing climate change. तो मैंने जो आपको बात बताई कि ये जो है आपका बेसिकली क्या है, ये बेसिकली आपका एड्रेस करता है किसके बारे में, क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करता है। मतलब कार्बन क्रेडिट या कार्बन ट्रेडिंग जो है वो किससे रिलेटेड है, वो रिलेटेड है ग्रीन हाउस गैस एमिशन से। अगर आपने हरित गृह गैस के जो उत्सर्जन उसको कम कर दिया, ग्रीन हाउस गैस एमिशन को आपने कम कर दिया, तो आपको मैंने बताया भी क्या मिल जाएगा, कार्बन क्रेडिट मिल जाएगा, और फिर तुम ट्रेड करो कार्बन में, है ना, कार्बन क्रेडिट ट्रेड करो। Carbon credit refers to a tradable permit allowing the holder to emit a specified amount of carbon dioxide और other greenhouse gases such as methane and nitrous oxide. जो मैंने अभी आपको बात बताई कि आप एमिशन अगर कम करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, आपको एक क्रेडिट मिलेगा, कार्बन क्रेडिट कहेंगे, और फिर तुम उसको क्या कर सकते हो, किनको दे सकते हो, तुम उनको बेसिकली उन लोगों को तुम दे सकते हो जो कार्बन के उत्सर्जन को कम नहीं कर पाए, तो आप उनको वो सेल कर सकते हैं, उनको बेच सकते हैं, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा समझा दे रहा हूं यहां पर कार्बन क्रेडिट को आपको, ठीक है। जैसे सपोज एक आपकी कंट्री है ए और एक कंट्री है आपकी जेड, ठीक है। अब जेड जो है, जेड ने आपका कोयले वोयले का प्रयोग बहुत कम करा, है ना, या अगर करा भी तो उसने बहुत टेक्नोलॉजी यूज करी जहां से उसने कार्बन को एटमॉस्फेयर में फैलने नहीं दिया, कैप्चर कर लिया पहले ही, और इस तरीके से उसने क्या कर दिया, 2 टन जो है, 2 टन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड उसने रिड्यूस कर दिया। इसने क्या करा, it reduces 2 ton of carbon dioxide, तो जो हमारे 2 टन कार्बन डाइऑक्साइड है उसको रिड्यूस कर दिया। अब क्या हुआ, यहां पर इसका टारगेट जो था, इसका टारगेट था कि इसको 10 टन जो है, ये 10 टन क्या कर सकता है, 10 टन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ये एमिट कर सकता है, रिलीज कर सकता है।
ये रिलीज कितना कर सकता है, इसका परमिशन कितना है, परमिशन दिया गया है 10 टन का कि भाई तुम्हारी कंट्री है, तुम 10 टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको तुम रिलीज कर लो। लेकिन इसने 10 टन के बदले, 10 टन के बदले इसने कितना करा, 8 टन करा। 10 टन के बदले इसने क्या करा, केवल 8 टन। 2 टन इसने क्या करा, बचा लिया। 2 टन इसने क्या करा, बचा लिया। और इस 2 टन के लिए इसको क्या मिल जाएंगे, 2 कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट मिल जाएंगे। इसको क्या मिल जाएंगे, 2 कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट मिल जाएंगे। ठीक है, ये इसने अर्न कर लिया, एक तरीके से इसको कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट मिल गया। अब इस कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट की एक वैल्यू होती है, एक कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट की वैल्यू होती है। इस कंट्री की डील किससे हो गई या इस कंपनी की, इसको कंट्री भी बोल सकते हो, कंपनी भी बोल सकते हो, दोनों हैं, दोनों केस में है ये। ठीक है, इसने क्या करा, इसको करना था 20, ये 20 टन तक कर सकता था, परमिशन थी इसको 20 टन करने की। ये कितना कर सकता था, 20 टन कर सकता था, 20 टन कार्बन डाइऑक्साइड ये कर सकता था केवल। लेकिन इसने करा कितना, इसने कर दिया 22 टन। इसने कर दिया कितना, 22 टन या 24 टन, जितना मान लो यहां पर हम मान लो, मतलब 2 टन जो है इसने एक्स्ट्रा कर दिया। इसने कितना एक्स्ट्रा कर दिया, इसने 2 टन एक्स्ट्रा कर दिया। उसने 2 टन कम करा, इसने 2 टन एक्स्ट्रा कर दिया। तो मुझे बताइए क्या ये जो है ये इसको पैसा देगा, जेड को दे देगा, और जेड इसके बदले क्या दे देगा, कार्बन क्रेडिट दे देगा, कार्बन क्रेडिट सर्टिफिकेट जो है वो दे देगा। ठीक है, तो ये ट्रेड हो गया, इसी को बोलते हैं क्या, कार्बन क्रेडिट हम लोग बोलते हैं। तो ये दोस्तों थी आज की न्यूज। I hope आपको आज का जो आर्टिकल हम लोगों ने करा है, 3 आर्टिकल जो करे हैं, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लगे होंगे। ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट ये प्रीलिम्स में भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो इसको बहुत अच्छे से आप समझ के याद कर लीजिएगा ताकि पेपर में आए तो गलत ना हो। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye.